हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का AKHIL education यूट्यूब चैनल में। आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Aadhar card में आप लोग कौन सा number link है कैसे check कर सकते हो, या फिर आपके पास मोबाइल हो या फिर कोई भी पीसी हो, ठीक है, किसी भी माध्यम से आप check कर सकते हो। इसके लिए आपको अपना Aadhar card की जरूरत पड़ेगी, जिसमें आपका Aadhar card number होता है, उससे आप लोग check कर पाओगे कि आपके Aadhar card में कौन सा नंबर जो है link है। अगर आपने नया Aadhar card में नंबर अपडेट कराया है तो उसको भी check कर सकते हो कि हमारा नंबर जो है Aadhar card में अपडेट हो चुका है कि नहीं हुआ है, या फिर आपने पहले से कोई number link कराया था और आपको नहीं पता कि हमारा कौन सा नंबर Aadhar card में link है, तो आप लोग ये सभी डाउट को क्लियर कर पाओगे इस वीडियो के माध्यम से। आप लोग इस वीडियो को पूरा देख सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आप लोगों को पूरा डिटेल में बताते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये है मोबाइल। अगर आपके पास कंप्यूटर है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने इंटरनेट को कनेक्ट कर लें, ठीक है। उसके बाद आपको जाना है गूगल में चले जाएं या फिर कोई भी ब्राउजर हो आप ब्राउजर में चले जाएं, ठीक है। वहाँ पर लिखना है U I D A I, ठीक है, U I D A I इतना लिखना है आपको। उसका देखिए यहाँ पर आ गया, आपको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद जो सबसे ऊपर का वेबसाइट आ रहा है यहाँ पर देख सकते हैं, इस पर आपको करना है क्लिक, ठीक है। क्लिक करेंगे, ये Aadhar card का सरकारी वेबसाइट है, देख सकते हैं U I D A I gov in dot लिखा हुआ है। यहाँ पर जो है वेबसाइट इस तरह से खुल जाएगा आपका। और यहाँ पर खुलने के बाद आपको चले जाना है यहाँ पर नीचे। नीचे जाने के बाद यहाँ पर आपका एक ऑप्शन होता है वेरीफाई एंड आधार नंबर, ठीक है। आधार सर्विस में जब जाएंगे आप तो यहाँ पर वेरीफाई एंड आधार नंबर पर क्लिक करना है, जो कि आप देख सकते हैं ऊपर ही है वेरीफाई एंड आधार नंबर। तो इस पर जब आप क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने जो है कुछ इस प्रकार से खुलता है वेबसाइट, आप लोग देख ही सकते हो। अब यहाँ पर आपको देख लीजिए ऑप्शन क्या आ रहा है, वेरीफाई आधार नंबर। तो यहाँ पर आपको देखना है इंटर आधार नंबर डालना है, उसके बाद ये जो है कैप्चा कोड को डाल देना है। तो यहाँ पर मैंने सारी डिटेल को फिल कर दिया और यहाँ पर सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए इसे थोड़ा सा हाइड किया हुआ है। उसके बाद आपको नीचे जब आना है ऑप्शन तो देख लीजिए यहाँ पर है प्रोसीड एंड वेरीफाई आधार, इस पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद थोड़ा देर जो है देख सकते हैं आपका जो आधार नंबर का जो भी यहाँ पर link है आपको दिखा देगा। यहाँ पर देखिए आपका जो ये आधार नंबर है ऊपर शो कर रहा है और यहाँ पर आधार वेरिफिकेशन कंप्लीटेड दिखा रहा है। और यहाँ पर आप देखेंगे एज बैंड में दिखा रहा है टेन टू ट्वेंटी ईयर, यानी कि दस से बीस साल के अंदर ही ये जो है Aadhar card में जो भी एज है इनका है। और यह है जो मेल है और यहाँ पर उत्तर प्रदेश है। नीचे आपको दिख रहा है mobile number. अब mobile number में आप देखेंगे तो यहाँ पर तीन अंक ही दिखा रहा है। सिक्योरिटी पर्पज के कारण यहाँ पर जो है पूरा नंबर नहीं शो करता। अब आपका जो भी पर्सनल नंबर है तो आपको पता होगा कि हमारा आप कौन सा नंबर है, यहाँ पर तीन अंक आपका शो करता है, लास्ट का जो थ्री डिजिट होता है नंबर वो शो हो जाता है। तो आपको कंफर्म हो जाएगा कि आपने कौन सा mobile number जो है लिंक किया हुआ है। तो आप लोग इस तरह से अपने जो Aadhar card में mobile number को check कर सकते हो कि हमारे Aadhar card में कौन सा mobile number link है।